साथियों, आप सबने देखा और आज के एतिहासिक दिन के गवावी बने आज भाविये सपत गरहन के बाद नई सरकार गठन के मार्क पश्चत हुए हैं उसके पश्चाद आज हम प्रोजेक्ट भवन में आए हैं और बहुत सारे बिंदों के साथ पतादी कारियों को निदेश भी दिया गया उन में से कुछ महत्पुन बिंदों हमारे सामने थी जिसका हम लोगों ने निस्पादन किया आप सब लोगों ने देखा और आप सब लोगों को मालूम है कि केंदर सरकार देश की रच्छा है तो अगनी वीर जैसी कारिकरम को चला रही है उस विसे को लेके कई सवाल है नौजवानों के भविस को लेकर और आपको मैं बताना चाहूंगा कि राज सरकार ने हम लोगों ने पहले ही ये निर्णे लिया था कि जारकन राज के जो भी नौजवान अजनी वीर में सामिल होंगे और किसी घटना में अगर उनकी बित्ति होती है तो उनके पुरे परिवारों के साथ परिवार जनों के साथ राज सरकार खड़ी रही गे और राज पुलिस कर्मियों को जो राज की किसी घटना में मिरती होने पर जो सहयता सहयोग सरकार देती है वही सहयोग अगनी विर के परिजनों को भी दे होगा आपको मालूम है कि अभी कुछ दिन पहले ही असाम के सिमा औरती छेतर में अगरुवादी घटना में एक किसी अब आइस तारिक का दिन है जहां जारखन का एक नौजवान चंदनक्यारी बोकारोजीले का एक छेतर है वहाँ के एक नौजवान अर्जुन महतो जो वीर गति को प्राप्त हुआ उनको और आज हमने उनके परीज़नों को बुलाया उनके भाई को हम लोगों ने एक निप्ति पत्र दिया और दस लाक रुपे अनुदान भी उन्हें उपलब कराया गया और उनके भाई बल्राम महतो बुकारो समरानायले में चतुर्त वर्ग के पद पर उनको ने उक्ति भी किया गया लगभग मिले लगता है इस घटना को हुए हफ्ता दिल हुआ होगा और हमारी कोशिस थी कि अविलम उनको ये सहता उपलब्द कराय जाए च्छे कि आप सब को मालू है कि राज में अचार सनीता लगू था सरकार गठन के पर किया चल रही थी और सरकार गठन होने के पहला कदम हम लोगों ने उस पिड़ित परिवार के साथ खड़ा होने का अपना संकल्प पूरा किया इसके अलावा आज सभी बिधायकों को एकासी बिधान सवा में जो चुने गए सदस्यों को सपद गरहन हे तू प्रोटेम स्पिकर के रूप में प्रोफेसर स्टेपन वरांजगी को चुना गया और ये भी निर्ने लिया गया कि अगामी नौ से बारा तारिक शरकार का पर्थम सत्र आहुत होगा और ये भी निर्देशित किया गया कि जो हमने नेने लिया था कि महिया सम्मान योजना के तहएं दिसंबर माज से महिलाओं के खाते में धाय जार रुपे देने का उसे भुक्तान क्या जाएगा पर्तिमा केंद्र सरकार में हमारा जो बकाया है एक लाग च्छतिस अजार करोर रुपे जो केंद्रिस सरकारी उपकरमों पर है उसकी वसूली के लिए कानूनी कारवाई प्रारम की जाएगी आपको पता है ये राज देश का सबसे पिछड़ा राज है यहाँ पर समाजिक सूरक्षा, सुस्टन सिक्यूरिटी अत्यंत महत्पूर्ण और आवश्वक है इसके तहट राज के गरीब गुरुआ लोगों को उनकी आर्थिक सौलम्भी कैसे बने और इसको लेकर सुरकार को अपनी आर्थिक अपनी आई बढ़ानी क्या होई सकता होगी इसके लिए नए श्रोट खोजे जाएंगे खनन चेत्र में लागू या चल रहे पुराने करों की समिक्षा होगी और उसमें व्रिधी वंग नियाईक मामलों जो लंबित हैं उन सब को तुरित गती से खत्म किया जाएगा खरन चेत्र में कितने अधिक करे बढ़ाई जा सकती है इस पर सरकार आगे बढ़ेगी आप सब को मालूम है कि हम लोगों ने उत्पाथ स्पाहिय में भरती की परक्रिया पूरी कर ली है लेकिन इस परक्रिया के तहट बड़े पेमाने पर नौजवानों की जाने गई है चो बहुत ही दुखत घटना के रूप में हमारे सामने आया है चुकि भर्ष में भी बड़े पेमाने पर पुलिस की बहाली होनी है इसलिए अविलन पिछे हुए नियुक्ति में जो घटना घटी है उसकी समिक्षा की जाएगी राज में सभी रिक्तपदों पर नियुक्ति के लिए जे पिएस्सी और जेसेस्सी तथा अन्य प्रादिकार एक जन्वरी दो हजार परचीज के पूर्व परिछा कलेंडर प्रकासित किया जाएगा और जो लंबित रिजल्ट हैं उनको प्रकासित किया जाएगा साथ साथ में ये भी निर्ने लिया गया असम में जो वहां के चाइवगान में बरसों बरस से यहां के मूल वासियों को ले जाया जाकर के जो वहां बसे हैं जो विशेश कर जनजातिय समूँ जो जार्खन मूल के हैं उनकी दसा एवंग उनकी भोईस में दिये जाने वाले सुईधा का अध्यान के लिए सरुदल्य परतिनिदी मंडल एवंग पदाधिकारियों का दल असम जाकर जमेनी अस्तर पर अध्यान करेगी और सरकार को परतिवेदन स्वापेगी यह कुछ महत्पून बिंदू आपके हम समख्ष हमने रखा है बाकी चीजें और भी है जो हम समय समय पर आप सब लोगों के समख्ष हवगत कराने का काम करें सक्र जो है मैंने तो भी कहा है भाई दिशंबर तक मिल लाए cabinet विस्तार सर्थ cabinet एक्षपेंसर सर्थ आपर फ्लोटेश कि बहुत जल्ट मुझे लगता है हुसकता है कि एक दो दिन में हो जाए खुले श्रेंथ रहेगा उसके लिए आप लोग चिंता ना करें अब सरकार पूरी मजबूती के साथ काम करेगी आप लोगों के भी सेवा में रहीए और आप लोगों का उमीद करते हैं कि सहयोग मिलेगा धन्यवाद मिलेगा उन्यवाद अप लोगों का लगप लोगों का लोगों का लोगों का लोगों झाल झाल